दोसा गंगापुर रेल लाइन परियोजिना का काम 1976 में शुरू हुआ था इस ट्रैक पर पूर्व में दोसा से डिडवाना तक और गंगापुर सिटी से पिपलाई तक ट्रैक बन कर तयार हो चुका है अब लाजसोट से लेकर पिपलाई तक 26 किलो मीटर लंबाई में ट्रैक बिचाने और स्टेशन निर्मान से जुड़े काम पूरे हो चुके हैं सभी रेलवे स्टेशन सजधच कर तयार हैं पर्योजना पर अब मात्र डिडवाना से हिंदावा गाउं के बीच निर्माना धीन प्रादेश की सबसे बड़ी सुरंग का काम बाकी है इस सुरंग का काम पूरा होने के बाद ये ट्रैक दिल्ली मुंबई और दिल्ली एहमदावाद ट्रैक को जोड़ देगा गत दिनों रेल बे यहां लालसोट से पेपलाई रेल खंड पर 100 किलोमीटर प्रतिघंटे की रफ्तार से रेल एजजन को चलाने का सफल स्पीड ट्रायल कर चुका है साब का जो अभी टेंटेटिव प्रोग्राम हमारे पास आया है तीन तारिकों CCRS साब इंस्पेक्शन के लिए आएंगे और पीपलाई से तकरिवन साड़े नौ से दसके बीच में वो मोटर ट्रॉली इंस्पेक्शन करेंगे ताकि जो ट्रैक को है वो टेक्निकलिटी सारी पूरी टीम रहेगे हमारी इंस्पेक्शन कराने के लिए तो ट्रीटा उसके बाद के लिल आलसोट मोटर ट्रॉली साब देक्शन करेंगे लाल सोट से पीपलाई का कि ये पूरी तरह से हमारा प्लोग्राम रहेगा तकि शां तक कि पूरा वाइंड-प हो 26 km का हमारा track है तो इसमें जो track का काम हमने पूरी तरह से complete कर लिया है safety का item सारे comply कर लिया है station पूरी तरह से तयार कर लिये गए है especially platform number one हम लोग तयार कर रहे है क्योंकि हम इसको one train system से अभी गाड़ी चलाएंगे तो platform number one पे जो भी passenger amenities से related जो भी item है जैसे foot over bridge हो गया, toilets हो गया, handicap ramp हो गया handicap parking हो गई, वो सारे हमने तयार कर लिया है एक तरह से platform number one के हिसाब से complete तयार है हमने कर लिया है 3 मार्च को railway के मुख्या rail सरक्षा आयोक्त, आरके शर्मा दौसा गंगापुर, rail परियोजना पर लाल सोट के पिपलाई की बीच CCRS निरिक्षन करते हुए track की सुरख्या जांच करेंगे सुरख्या जांच होने के बाद safety clearance मिलने के साथ ही गंगापुर सिटी से लाल सोट तक आगामी अपरेल और मई माह में ही rail संचालन शुरू होने की भी संभावना है मुख्य रेल संचा आयोक्त लाल सोट तक 26 km लंबे track का मोटर ट्रॉली से निरिक्षन करेंगे इस दोरान वे ट्रॉली से पूरे track की सुरख्या भी जांचेंगे लाल सोट पहुचने के बाद मुख्य रेल संचा आयोक्त आरके शर्मा विशेश रेल में बैठकर पेपलाई तक विंडो ट्रेलिंग निरिक्षन और फुल स्पीड से स्पीड ट्रायल निरिक्षन भी करेंगे बताए जा रहा है कि ये रेल करीब सो किलो मीटर प्रति घंटे की रफतार से दोड़ेगी करीब धाई दसकपूर दौसस से गंगापूर रेल लाइन का सपना देखा गया था अब यह सपना जल्द ही साकार होने की उम्मीद बंद रही है इस ट्रेक पर गंगापूर से लालचोड तक ट्रेक पूरी तरह तयार हो चुका है तीन मार्च को यहां रेलवे के अधिकारी सुरक्षा का जायजाय लेंगे रेलवे के जो मुख्य सुरक्षा आयुकत है वो यहां सुरक्षा का जायजाय लेंगे जिसके बाद कंगापुर से लेके लालचोड तक ट्रेन संचालन से गरही शुरू हो सकेगा इस परियोजना पर पूर्व में संद 2017 में कंगापुर सीटी से लालचोड तक इस परियोजना पर ट्रेन का संचालन किया जाए जिससे कि लोगों को ट्रेन की आवाज आई कि सुईदा मिल सके यह आपको हम एक बार और बता दें इस परियोजना पर अब भी एक काम बाखी पड़ा है वो है प्रदेश की सबसे बड़ी रेल सुरंग काम जी हां लालचोड के टेटवाना से लेके इंदावा गाउं तक इस परियोजना पर प्रदेश की सबसे बड़ी रेल सुरंग काम अभी जा जा रही है रेलवे इस काम में अब काफी तैजी भी ला चुका है रेलवे अधिकारिय कि माने तो इस सुरंग का काम अगले साल तक पूरा आगामी वित्ती वर्स तक पूरा होने की उम्मीद है जिसके बाद दोसा से लेके कंगापुर तक पूरे ट्रैक पर रेल का संचालन शुरू होगा और जैपुर और दिल्ली बॉम्मे रेल को कनेक करने के लिए एक ये एहम ट्रैक साबित होगा पत्रिका टीवी के लिए महीश वियारी शर्माइब